नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
हाल ही में संपन्न ऑफिशियल डीजी विजिट और चार्टर नाइट के गरिमामय समारोह में लायंस इंटरनेशनल के प्रांत 32341 के प्रांत प्रमुख एमजीएफ राजेंद्र सिंह बग्गा ने लायंस क्लब ऑफ nagpur अमेज की सेवाभावी एक्टिविटी पीडियाट्रिक कैंसर पर किए जा रहे कार्यों की मुक्तकंठ से प्रशंसा की। बता दें कि बालक वंश केकतपुरे के कैंसर इलाज हेतु अमेज क्लब ने अब तक करीब 1 लाख रुपए की सहायता की है। भविष्य में ऐसे ही गरीब बच्चों की सहायता के उद्देश्य से क्लब ने एक कूपन जारी कर समाज के दानदाताओं को भी जोड़ने का एक प्रोजेक्ट शुरू किया है। कार्यक्रम की अध्यक्षता संजय पाठक ने की। वहीं मुख्य अतिथि के रूप में लॉयन राजेंद्र सिंह बग्गा और विशेष अतिथि लॉयन अरुण कुलकर्णी जोन प्रमुख थे और कैबिनेट सचिव लॉयन प्रदीप जायसवाल थे। मंच पर क्लब के संस्थापक अध्यक्ष नितिन लोनकर के अलावा first vice president lion Smita Somkunwar और ट्रेजरर मोनाली लोनकर प्रमुख थे। संचालन क्लब के पीआरओ लॉयन अविनाश बागड़े ने किया। अपने परमानेंट प्रोजेक्ट मेथोडिकल लर्नर की प्राचार्य भांगे मैडम एवं वरिष्ठ सदस्यों में हेमंत व दर्शना सुरेश बाबर आदि उपस्थित थे। जनता के साथ व्यंग्यकार की प्रतिबद्धता ही उसका सरोकार है, यह कहना है वरिष्ठ व्यंग्यकार डॉक्टर सेवाराम त्रिपाठी का। व्यंग्यधारा समूह की ओर से तिरानवे ऑनलाइन साप्ताहिक व्यंग्य विमर्श गोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसका विषय व्यंग्य लेखन में घटता सरोकार और प्रभाव था। इस विषय पर बतौर प्रमुख अतिथि वक्ता डॉक्टर त्रिपाठी बोल रहे थे। अन्य प्रमुख अतिथि वक्ताओं में व्यंग्यकार डॉक्टर अनंत श्रीमाली, डॉक्टर मंगत बादल और मृदुल कश्यप का समावेश था। गोष्ठी की शुरुआत करते हुए डॉक्टर अनंत श्रीमाली ने कहा कि जुमलों की जुगाली व्यंग्य नहीं है, व्यंग्य को सामाजिक सरोकार से जोड़ना पड़ेगा। बिना सरोकार व्यंग्य के उद्देश्यों की पूर्ति नहीं हो सकती। डॉक्टर मंगत बादल ने कहा कि रचनाकार हमेशा राजनीति का विपक्ष होता है। आज सत्ता से जुड़ने की लालसा या भय के कारण व्यंग्य में सरोकार में कमी आ रही है। ब्रजेश कानूनगो, सुधीर कुमार चौधरी, प्रभाशंकर उपाध्याय ने भी अपने विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम के संयोजक और प्रखर व्यंग्य समालोचक डॉक्टर रमेश तिवारी ने कहा कि व्यंग्यकार की जनपक्षधरता और प्रतिबद्धता की कमी से ही व्यंग्य में सरोकार घट रहा है और सरोकार के घटने से व्यंग्य का प्रभाव कम हो रहा है। कभी-कभी आप कैसा महसूस करते हैं, इसे व्यक्त करने के लिए सही शब्द ढूंढना मुश्किल होता है। ऐसा ही कुछ अभिनेता संदेश गौर ने अपना नया रोमांटिक गाना पता ना चला म्यूजिक वीडियो के रिलीज करते समय महसूस किया। हमारे पास आपके प्रियजनों के लिए एक बहुत ही सुंदर रोमांटिक गीत है जो इस वैलेंटाइन वीक पर रिलीज हुआ है। वैलेंटाइन स्पेशल पर रिलीज होने वाले म्यूजिक फितूर कंपनी पर पता ना चला के साथ जश्न मनाए। अभिनेता संदेश गौर ने पगली तेरे लिए सुरमई नैन तेरे, सोनिए तुम मेरे, रूठे चाहे रब, रूह में मेरी और कई अन्य संगीत वीडियो किए। अभिनेता संदेश गौर को टीवी अभिनेत्री और मॉडल संगीता मीना के साथ जोड़ा गया है। वे जी म्यूजिक वीडियो के महसूस किया है और बी फोर यू म्यूजिक के कैसे बताऊँ तुझे का हिस्सा थी। अमर परमार ने गाने का निर्माण किया है। इस गाने को बॉलीवुड सिंगर सौविक काबी ने गाया है। गीत और संगीत उर्मिला वारू द्वारा रचित है। लंदन में आधारित है। इसके निर्देशक जितेंद्र सिंह तंवर है। इस गाने के सिनेमेटोग्राफर नागेंद्र अशोक शुक्ला है। संत सहजराम दरबार में दरबार की संचालिका दादी सुशीला देवी का जन्मदिन धार्मिक कार्यक्रमों के साथ हर्षोल्लास से मनाया गया। नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा ने मंदिर में माथा टेका व दादी से आशीर्वाद लिया। मंदिर में आयोजित धार्मिक कार्यक्रम में भाजपा उत्तर nagpur के अध्यक्ष संजय चौधरी, दरबार के विश्वस्त दादा सन्मुखदास सेतिया, आहूजानगर सिंधी पंचायत समिति के अध्यक्ष राजकुमार ढोलवानी, संयोजक हीरालाल ढोलवानी, उपाध्यक्ष दिलीप बदलानी, पपन गिदवानी, सचिव योगेश खिलवानी, सहसचिव नानक नागवानी, संपर्क प्रमुख कन्हैयालाल रूपचंदानी, सहकोषाध्यक्ष प्रकाश धनराजानी, संचार प्रमुख राम तेजवानी, स्वच्छता प्रमुख प्रेम मोटवानी और दरबार के सभी सेवाधारी उपस्थित थे। जरीपटका कांग्रेस कमेटी की ओर से रविवार 20 फरवरी को सुबह 9 बजे दोपहर 1 बजे तक निःशुल्क रोग निदान शिविर का आयोजन किया गया है। शिविर संयोजक पूर्व पार्षद सुरेश जग्यासी के अनुसार इस शिविर में हृदय रोग, छाती रोग व मधुमेह रोग का निःशुल्क परामर्श एवं ईसीजी, ब्लड शुगर, बीपी इत्यादि की जांचें निःशुल्क की जाएगी। विशेष रूप से यह शिविर corona महामारी को ध्यान में रखते हुए किया जा रहा है, जिसमें ऐसा देखा गया था कि सही समय पर बीमारियों का निदान नहीं होने पर लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा था। बीपी, शुगर, हार्ट की बीमारी के मरीज अथवा corona महामारी से उभरे सभी के लिए रूटीन जांच की व्यवस्था की जाएगी।
महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्राम विकास बहुउद्देशीय संस्था द्वारा संचालित central India group of institution में मोमिनपुरा समाज भवन में निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि मोहम्मद अहमद खान, राष्ट्रीय समन्वयक अल्पसंख्यक विभाग maharashtra कांग्रेस कमेटी, अल्पसंख्यक विभाग के प्रभारी डॉक्टर अनिस अहमद, पूर्व मंत्री एआईसीसी सदस्य doctor S M Rajan, central India college of law Tushar Meshram, director DDUGKY उपस्थित थे। शिविर का आयोजन corona महामारी के चलते स्वस्थ शरीर हेतु आवश्यक एहतियात बरतने के लिए योग्य सलाह, इलाज और दवाइयां वरिष्ठ विशेष चिकित्सक द्वारा परामर्श करने के उद्देश्य से किया गया। डॉक्टर अनिस अहमद ने मोमिनपुरा के गरीब लोगों को इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया। इस शिविर के दौरान मरीजों का कान, नाक, गला, गाठिया, कमर दर्द, पाइल्स, भगंदर फिशर, स्तन में गांठ, साइनस, हाइड्रोसिल आदि रोगों की जांच की गई। जांच शिविर में आईजीएमसी वैद्यकीय अधिकारी डॉक्टर दीपक साखरवाड़े, डॉक्टर त्यागिता उराडे, Doctor Sumit Umbarkar, doctor Ashwini Bhujade, doctor Anwar Siddiqui, Jamiat Ulema Hind, doctor Vivek medicine, doctor Akash, doctor Naeem Naiji, doctor Harris, doctor Zubair Khan, Vishakha Chauhan, pharmacist Kavita Binjhade, Rupali Sontakke आदि उपस्थित थे। nagpur मेट्रो रेल परियोजना का भूमि पूजन 2014 को हुआ था और nagpur मेट्रो रेल परियोजना का निर्माण कार्य 2015 से शुरू हुआ। वर्ष 2015 से 2022 तक सात साल की यात्रा महामेट्रो ने पूर्ण की है। nagpur मेट्रो रेल परियोजना की सफलता में ये एक माइलस्टोन है। वर्धा रोड और हिंगना मार्ग के सभी स्टेशनों को यात्री सेवा के लिए शुरू किया गया था। महामारी corona के सबसे कठिन दौर में भी मेट्रो के काम की गति को बनाए रखते हुए निर्माण को पूरा करने और इसकी गुणवत्ता बनाए रखने के लिए महामेट्रो nagpur द्वारा प्रयास किए गए थे। महामेट्रो nagpur मेट्रो के निर्माण के अलावा पुणे मेट्रो का निर्माण, नासिक मेट्रो का निर्माण, नवी मुंबई मेट्रो का संचालन, वारंगल मेट्रो की डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी तैयार की जा रही है। महामेट्रो जल्द ही सेंट्रल एवेन्यू, रीच फोर और कामठी मार्ग रीच टू पर यात्री सेवाएं शुरू करने की योजना बना रही है। हाल ही में महामेट्रो गड्डी गोदाम में एक चार स्तरीय परिवहन प्रणाली का निर्माण कर रही है, जिसे तकनीकी रूप से बहुत कठिन और चुनौतीपूर्ण माना जाता है और भारत में सबसे बड़ा स्ट्रक्चर है। Arvind Indo public school Saoner ने पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के जन्मदिन पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित। स्कूल की सदन में सुषमा स्वराज जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम प्रारंभ हुआ। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने 2014 से 2019 तक की उनकी विदेश मंत्री कार्यकाल की उपलब्धियों पर प्रकाश डाला। उन्होंने सात बार सांसद के रूप में और तीन बार विधायक के रूप में भी अपनी सेवाएं प्रदान की। दिल्ली के पांचवें मुख्यमंत्री के रूप में भी उन्होंने अपार योगदान दिया। उनकी ओजस्वी वाणी सभी को मंत्रमुग्ध कर देती थी। स्कूली विद्यार्थियों ने उन्हें आदरांजलि दी। मध्य भारत की अग्रणी संस्था vidarbha Seva Samiti and Dabur India limited की ओर से सार्वजनिक दवाखाना ब्राह्मणी फाटा कलमेश्वर nagpur में हाल ही में 205 महिला पुरुष एवं बच्चों की निःशुल्क स्वास्थ्य जांच तथा जागरूक शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में doctor Raj Diwan, doctor Bhavna Vishwakarma, doctor Simandhar Marwatkar एवं डॉक्टर आर पारधी ने स्वास्थ्य जांच के साथ ही उपस्थितों को स्वास्थ्य संबंधी जानकारी देते हुए मार्गदर्शन किया। 205 बच्चे और बड़ों ने इस स्वास्थ्य जांच एवं नेत्र जांच शिविर का लाभ लिया। उनकी स्वास्थ्य जांच कर परामर्श देते हुए औषधि वितरित की गई। शिविर की शुरुआत में भारत माता एवं डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की तस्वीर पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलन अतिथियों द्वारा किया गया। शिविर में आयुर्वेद व निसर्गोपचार, होम्योपैथी, नेत्र रोग, एक्यूप्रेशर एवं जनरल फिजिशियन का समावेश था। शिविर की अध्यक्षता vidarbha सेवा समिति के कार्याध्यक्ष डॉक्टर संतोष मोदी ने की। प्रमुख अतिथि में भाजपा नेता महादेव इखार, महावीर यूथ क्लब के श्रीकांत तुपकर, vidarbha सेवा समिति के सचिव अशोक गोयल, कोषाध्यक्ष बाबूलाल नेवटिया, विठोबा भोबड़े मिलमिले उपस्थित थे। शिविर का संचालन vidarbha सेवा समिति के सह सचिव प्रशांत मानेकर जैन ने किया। आभार व्यवस्थापक अशोक गानोरकर ने माना।
आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। हाल ही में maharashtra सरकार ने सुपरमार्केट व वॉक इन स्टोर सहित 1000 स्क्वायर फीट से बड़ी किराना दुकानों में वाइन बिक्री करने का निर्णय लिया है। ये एक तरह से समाज विघातक फैसला है। वहीं अपने इस फैसले के समर्थन में सरकार में शामिल हुए कुछ जिम्मेदार लोग अपरोक्ष प्रचार कर रहे हैं कि वाइन कोई शराब नहीं बल्कि स्वास्थ्यवर्धक पेय है, जबकि हकीकत यह है कि वाइन एक तरह से शराब का ही प्रकार है जिसमें मादक यानी अल्कोहल की मात्रा अधिक होती है। यही वजह है कि आज तक वाइन की बिक्री शराब की दुकानों से ही की जाती रही है, लेकिन अब सरकार केवल अपना राजस्व बढ़ाने के लिए ये जनविरोधी फैसला ले रही है, जिसे तत्काल वापस लेना चाहिए। इस आशय की मांग जमात इस्लामी हिंद की nagpur वेस्ट शाखा और मराठा सेवा संघ द्वारा मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के नाम भेजे गए ज्ञापन में की गई है। जमात इस्लामी हिंद वेस्ट के स्थानीय पदाधिकारियों द्वारा इस संदर्भ में जिलाधीश आर विमला के माध्यम से मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के नाम सौंपे गए ज्ञापन में इस निर्णय के विविध नकारात्मक पहलुओं पर प्रकाश डाला गया। श्री छत्रपति शिवाजी महाराज उत्सव समिति के तत्वावधान में शनिवार 19 फरवरी को छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती मनाई जाएगी। शिवाजी महाराज जयंती के अवसर पर सुबह साढ़े आठ बजे येरखेड़ा ग्राम पंचायत स्थित श्री छत्रपति शिवाजी महाराज चौक में अंकुरित आहार, फल व मिठाई वितरण किया जाएगा। इस अवसर पर सुबह साढ़े आठ बजे अतिथि एवं जनप्रतिनिधि शिवाजी चौक पर स्थित छत्रपति शिवाजी की प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगे। इस दौरान संगठन अतिथियों का सम्मान करेगा। इसके अलावा हर साल की तरह इस साल भी शिवाजी जयंती के उपलक्ष्य में रक्तदान शिविर आयोजित किया जाएगा। जयंती के उपलक्ष्य पर बुल्ढाना जिले के कीड़ी नांदुरा के कीर्तनकार शिवचरित्रकार श्री हरि भक्त परायण ज्ञानेश्वर महाराज महल्ले के कीर्तन का भी आयोजन किया गया है। मौलाना अली के जन्मदिन के अवसर पर अली ग्रुप द्वारा एक रक्तदान शिविर का आयोजन हैदरी चौक पर किया गया। रक्तदान शिविर में दो सौ इक्यावन लोगों ने रक्तदान कर विश्व शांति, भाईचारा और मानव जगत के निरंतर विकास का संकल्प लिया। रक्तदान शिविर का उद्घाटन शिविर के संयोजक कामरान जाफरी के हस्ते किया गया। इस अवसर पर जुनी कामठी थाना के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक राहुल शिरे, निशांत यादव, प्रणय राखड़े मुख्य रूप से उपस्थित थे। इस अवसर पर रक्तदान शिविर के संयोजक कामरान जाफरी ने कहा कि रक्तदान महादान है, आप रक्तदान कर किसी की भी जान बचाते हैं।
युवाओं ने स्वेच्छा से आगे आकर रक्तदान करना चाहिए। रक्तदान शिविर में सौरभ दमके ने 25वीं बार रक्तदान किया। रक्तदान शिविर में लाइफलाइन ब्लड बैंक nagpur के तत्वावधान में doctor Praveen Sathavane, doctor Preeti Bambal, doctor Avinash Babre, doctor Ravi Gajbiye, Sushil Meshram, Sneha Kamle, Shyamali Tembhurne, Gayatri Bhure, Meenal Meshram, Harish Thakur, Kunal Shinde द्वारा सहकार्य कर रक्त संकलन किया गया। कामठी तालुका अंतर्गत टेमसना गट ग्राम पंचायत के कुसुम्बी में अनुसूचित जाति व नवबौद्ध घटक बस्ती विकास कार्यक्रम के तहत लगभग तीन लाख रुपए की लागत से सीमेंट की सड़क का भूमि पूजन कांग्रेस ओबीसी विभाग जिला अध्यक्ष, जिला परिषद सत्ता पक्ष नेता, जिला परिषद सदस्य प्रोफेसर अवंतिका रमेश लेकरुवाले के हस्ते एवं पंचायत समिति उपसभापति आशीष मल्लेवार, टेमसना गट ग्राम पंचायत सरपंच व कृषि उत्पन्न बाजार समिति कामठी सभापति अनिकेत शहाणे, उपसरपंच राम खड़सन, सदस्य कविता काकड़े की प्रमुख उपस्थिति में किया गया। इस अवसर पर बबन सोनटक्के, चक्रधर ठाकरे, श्यामराव लोखंडे, शैलेश काले, प्रमोद माने, चक्रधर एडके, स्वप्निल शहाणे, मयूर शहाणे, संदीप बाग सहित सभी ग्राम पंचायत सदस्य एवं अन्य ग्रामवासी मौजूद थे। आर आर पाटिल सुंदरगांव पुरस्कार योजना के तहत नैसर्गिक संसाधन के उपयोग के साथ साथ लोक सहभागिता के माध्यम से ग्राम स्वच्छता, व्यवस्थापन, अपारंपरिक ऊर्जा, पर्यावरण, ग्राम में जारी विकास कार्यों में पारदर्शिता तथा आधुनिक तकनीकी उपाय योजनाओं का उपयोग कर सुंदर गांव योजना अमल में लाने वाले तमाम ग्राम पंचायत को पुरस्कृत किया जाता है। इसी के तहत nagpur जिला परिषद के काटोल पंचायत समिति के अंतर्गत निर्मल ग्राम पुरस्कृत ग्राम पंचायत धूरखेड़ा को वर्ष 2020-2021 के लिए आर आर पाटिल सुंदरगांव पुरस्कार दिया गया। nagpur जिला परिषद की अध्यक्षा रश्मि बर्वे, उपाध्यक्षा सुमित्रा कुंभारे, जिलाधिकारी विमला आर, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर की प्रमुख उपस्थिति में धूरखेड़ा ग्राम पंचायत के सरपंच विठ्ठलराव उके, उपसरपंच सुदर्शन जोड़े तथा ग्राम सचिव मनीषा मोरे को सुंदरगांव पुरस्कार प्रमाण पत्र तथा मानचित्र से गौरवान्वित किया गया। ग्राहक डॉक्टर अर्जुन खाड़े मंगलवार रात साढ़े दस बजे वाड़ी के भारत पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भरने गए थे। तभी उन्होंने अपनी गाड़ी में पेट्रोल भरवा लिया। उन्हें कम पेट्रोल मिलने का शक हुआ। घटना की सूचना maharashtra नवनिर्माण सेना के कार्यकर्ताओं को दी गई, जिसके पश्चात कार्यकर्ताओं ने आकर जांच की तो लगभग 400 मिलीलीटर कम पेट्रोल मिला। कार्यकर्ताओं ने कहा कि हर ग्राहक डॉक्टर खाड़े जैसे जागरूक होना चाहिए और क्षेत्र में उनकी सराहना हुई। एक लोकप्रिय अखबार में खबर प्रकाशित होने के बाद पांडुरंग बिरधर संयुक्त नियंत्रक ने गुरुवार शाम साढ़े छह बजे पंप का निरीक्षण किया। अधिकारियों ने पंप और उपकरणों की जांच की और पंप संचालक से जवाब मांगा। पंप मशीन से पेट्रोल निकालकर पाँच लीटर नाप लिया गया। जांच के दौरान पेट्रोल मापा गया। अधिकारी बिरदर ने कहा कि पेट्रोल पंप से पाँच लीटर पेट्रोल मापना अनिवार्य है और पाँच लीटर पेट्रोल को मापने का भी यही नियम है। तौल अधिकारियों ने पेट्रोल पंप संचालक से उस दिन हुई घटना के बारे में पूछा। संयुक्त नियंत्रक पांडुरंग बिरधर ने कहा कि उपभोक्ताओं को अफवाहों का शिकार हुए बिना विज्ञान की दृष्टि से माप पर विचार करना चाहिए। साथ ही डॉक्टर खोड़े जैसे ग्राहकों की तरह जागरूक भी रहना जरूरी है।
स्वच्छ भारत मिशन फ़ेज़ टू कार्यक्रम के तहत चिचोली ग्राम पंचायत खापरखेड़ा एवं शंकरराव चौहान विद्यालय एवं कनिष्ठ महाविद्यालय ने संयुक्त रूप से स्वच्छता एवं अपशिष्ट माल प्रबंधन जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन बुधवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे शंकरराव चौहान कॉलेज परिसर में संपन्न हुआ। इस अवसर पर सावनेर पंचायत समिति के गट विकास अधिकारी दीपक गरुड़, समूह शिक्षा अधिकारी विजय भाकरे, सावनेर पंचायत समिति सदस्य राहुल तिवारी, चिचोली ग्राम सरपंच पुरुषोत्तम चांदेकर, प्रधानाध्यापक दीपक निगोटे, लक्ष्मण राठौड़, केंद्र प्रमुख महेंद्र मरकाम, समूह समन्वयक प्रदीप बगड़े, मंच पर ग्राम विकास अधिकारी विजय लांडगे आदि मौजूद थे। आयोजन की शुरुआत गाड़गे बाबा महाराज की प्रतिमा पर माल्यार्पण तथा दीप प्रज्वलित कर की गई। इस अवसर पर गट समन्वयक प्रदीप बागड़े ने अपने परिचयात्मक संबोधन में कहा कि स्वच्छ भारत मिशन जी चरण दो के तहत नियमित स्वच्छता और ठोस जल प्रबंधन कार्यक्रम के लिए जागरूकता पैदा करने में जनभागीदारी अत्यंत महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि जागरूकता पैदा की जा रही है। प्लास्टिक का उपयोग, प्लास्टिक कचरा प्रबंधन, सार्वजनिक निजी घरेलू प्रबंधन, गीला कचरा और सूखा कचरा प्रबंधन, प्लास्टिक निर्मूलन, घन कचरा व्यवस्थापन आदि पर मार्गदर्शन किया। स्थानीय सेठ केसरीमल पोरवाल कॉलेज में अर्थशास्त्र विभाग द्वारा गुरुवार को बजट 2022-23 पर चर्चा सत्र का आयोजन किया गया। कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर महेंद्र बागड़े की अध्यक्षता में आयोजित चर्चा सत्र में बैरिस्टर शेषराव वानखेड़े महाविद्यालय खापरखेड़ा के प्रिंसिपल एवं अर्थशास्त्र के व्याख्याता डॉक्टर आर जी टाले ने बजट 2022-23 का विश्लेषण करते हुए शिक्षकगण एवं विद्यार्थियों से विस्तार पूर्वक चर्चा की। इस वर्ष के बजट की प्रमुख विशेषताओं जैसे कृषि संबंधी योजनाएँ, शिक्षा का डिजिटलाइजेशन एवं डिजिटल मुद्रा से जुड़ी प्रमुख जानकारियाँ प्रदान की। कार्यक्रम में doctor Manish Chakraborty, doctor Indrajit Basu, doctor Alok Rai, doctor Vikas Kamdi, doctor Samruddhi Tapre, doctor Shilpa Hirekhan एवं एनसीसी ऑफिसर प्रोफेसर मोहम्मद असरार प्रमुख रूप से उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल एवं विभाग प्रमुख डॉक्टर रेणु तिवारी ने तथा आभार प्रदर्शन डॉक्टर सिद्धार्थ मेश्राम द्वारा किया गया। nagpur अमरावती राष्ट्रीय राजमार्ग 6 के nagpur वाड़ी से कोंढाली सोनेगांव के बीच हाईवे तथा सर्विस रोड पर बारिश के चलते बड़े बड़े गड्ढों का निर्माण हो गया है। बारिश होने के बाद के दिनों में गड्ढों में पानी जमा होने के कारण वाहन चालकों को गड्ढे दिखाई नहीं देते। फलस्वरूप सड़क दुर्घटनाओं के मामले दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं। अब यहाँ के राजमार्गों तथा सेवा मार्ग पर पड़े गड्ढों से प्राणांतिक दुर्घटना सदैव बनी रहती है। अधिकांश बार तो वाहन गड्ढों में स्लिप होने से चालकों को दुर्घटना के बाद भी जान गंवानी पड़ती है। अतः इन गड्ढों के मरम्मत की मांग नागरिकों ने स्थानीय अधिकारियों से की और इस संबंध में विस्तृत ज्ञापन सौंपा। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2232 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर चार लाख छियासी हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत सात मामलों में आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे पचास हजार रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे बारह हजार दो सौ पचास रुपये का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।